झारखंड के मुख्यमंत्री हुए गायब। जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का ps study यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपने अभी देखा हेडलाइन में कि झारखंड के मुख्यमंत्री हुए गायब। विस्तार से जानेंगे, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो झारखंड के मुख्यमंत्री फिलहाल गायब हो चुके हैं। कहाँ गायब हुए? क्या उनके साथ कोई मैजिकल मिरेकल या फिर कोई मतलब कुछ क्या हुआ उनके साथ जो गायब हो गए? चलिए देखते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री वर्तमान में hemant siren हैं। ये गायब हैं अपने पद से। अभी क्या हुआ, ईडी जिसे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट कहा जाता है, इसके आ, इसके द्वारा दसवीं बार समन भेजा गया, यानी दसवीं बार hemant siren को बुलावा भेजा गया कि आप आइए, आपकी हम जांच करेंगे। लेकिन ये दसवीं बार नहीं गए और जब ईडी के द्वारा इनके न पहुंचने पर तब ईडी इनको खोजने आई तो ये अपने पद से गायब थे। अब अपने पद से गायब है, क्या राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए, क्या करना चाहिए? ठीक है, और अगला सीएम है वो कौन बनेगा, क्या होती है मनी लॉन्ड्रिंग, इनको क्यों समन भेजा गया, क्यों इन्हें ईडी गिरफ्तार करना चाहती है, विस्तार से जानेंगे। तो देखिए, पहले आप ये जान लीजिए कि झारखंड झारखंड की राजधानी रांची है। झारखंड भारत का एक राज्य है जो कि बिहार से अलग हुआ था। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि ऐसा क्या हुआ जो इन्हें अपने पद से गायब होना पड़ा और ये ईडी के पास नहीं गए। जब ईडी ने उन्हें बुलाया तो वो ईडी के पास नहीं गए, उल्टा वो अपने पद से ही चले गए, गायब हो गए। तो देखिए, इन पर एक केस चल रहा है कि इन्होंने सेना का एक क्षेत्र था, सेवन पॉइंट समथिंग एकड़ जमीन थी, उस पर अवैध रूप से कब्जा किया हुआ है और मतलब इन्होंने कुछ धांधली की है उसमें। और जब पता लगाया ईडी के द्वारा तो जो तार है वो इनसे जुड़ते चले गए, तो इनका नाम इसमें आ गया। अब मुख्यमंत्री हैं ये कांग्रेस के, ये जो मुख्यमंत्री हैं ये जेएमएम यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा के ये मंत्री हैं, यानी पार्टी के सदस्य हैं। ठीक है, झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी के हैं ये, और जो तार है वो इनसे जुड़ते चले गए, तो इनका इन पर ईडी से पूछताछ करना जरूरी था भाई। ठीक है, तो इनको सातवीं बार जब इनकी पूछताछ हुई, यानी ईडी का छापा जब दस सातवीं बार पड़ा तो ये घर पर ही मिले थे, जहां पर इनका आवास है, मुख्यमंत्री का आवास होता है, तो इनसे पूछताछ हुई। लेकिन जब दसवीं बार इन्हें बुलाया गया तो ये अपने पद से गायब हो गए। फिर ईडी आती है, इनकी छानबीन करती है तो ये नहीं मिलते। अब बात होती है क्या राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए या फिर इनकी पत्नी को यहाँ की सरकार बना देनी चाहिए, यहाँ का मुख्यमंत्री बना देना चाहिए। देखिए, अभी फिलहाल बात हो रही है कि जब पद खाली है, पद ज़्यादा दिन तक खाली नहीं रह सकता, तो इनकी पत्नी कल्पना सोरेन की बात हो रही है कि उनको मुख्यमंत्री बना देना चाहिए।
अब बात है कि सेवन पॉइंट समथिंग जो एकड़ ज़मीन थी उसमें धांधली की और उसमें जो आ, उसमें इनका नाम आया है कि गलत रूप से इन्होंने इधर उधर पैसा किया है, ट्रांसफ़र जो भी है, तो इसमें मनी लॉन्ड्रिंग की बात आती है जो ईडी जांच करती है। अब ये भी आएगा ईडी क्यों जांच कर रही है, तो इसमें मनी लॉन्ड्रिंग की बात चल रही है कि मनी लॉन्ड्रिंग इन्होंने इतनी ज़मीन की कुछ किया हुआ है। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है? पैसे का अवैध रूप से इधर उधर करना, उसी को मनी लॉन्ड्रिंग कहा जाता है। ठीक है, तो ये मनी लॉन्ड्रिंग की बात हो रही है, इसीलिए ईडी ने इनको समन किया है और दसवीं बार इन्हें बुलावा भेजा है। ठीक है, अब आगे क्या होता है, कौन नया मुख्यमंत्री बनाया जाता है, वो आगे बात होगी। बाकी झारखंड में इक्यासी विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें से तैंतालीस पर झारखंड मुक्ति मोर्चा है, विपक्ष में वहां पर एनडीए सरकार है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि क्यों इन्हें समन भेजा है और क्या है, कैसे है, सारी जानकारी। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और आपका कोई विचार हो तो कमेंट सेशन में ज़रूर दें। Thank you so much. जय हिंद।